उधारन नौ एक हजार रुपै का नौ महा का आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर्से चकृद्धी ब्याज ग्याद कीजिए यदि ब्याज की गणना तिमाही की जाए उधारन नौ हल प्रश्ट में हमें ब्याज की गणना तिमाही करने के लिए कहा गया है तिमाही है इसलिए जब हम बात करेंगे कि उसके समय कितना होगा तो समय N बराबर यहां कहा गया है कि समय जो है वो 9 मा है तो 9 मा में हम यदि तिमाही की गड़ना करें तो हमारे पास तीन तिमाही होंगे नौ बटे तीन बराबर तीन तिमाही अब यदि हम दर की बात करें तो दर आर बराबर कितना होगा? दिया गया है प्रश्ण में आठ प्रतिशत वार्शिक आठ प्रतिशत वार्शिक लेकिन क्योंकि एक वर्ष में चार तिमाही होते हैं इसलिए दर जो है वो एक चोथाई हो जाएगी 8 का एक चोथाई याने की 8 पटे 4 प्रतिशत तिमाही और हमें मिलेगा इसका मान 2 प्रतिशत तिमाही मुल्धन P कितना होगा? प्रश्ट में दिया गया है मूलधन P बराबर 1000 रुपए अब हम मिश्रधन की गढ़ना कर सकते हैं चलिए आगे देखते हैं हम जानते हैं कि मिश्रधन A बराबर मूलधन P कुनित एक धन आरबटे 100 पूरे की घात N सभी का मान रख लें तो मिश्रधन A बराबर P मूलधन हमारे पास दिया हुआ है 1000 रुपए एक धन R का मान तिमाही गढ़ना के कारण हमने उसका मान निकाला है 2 प्रतिशत तिमाही इसलिए 2 बटे 100 और समय जो है वो 3 तिमाही इसलिए N का मान होगा 3 आगे हल करते हैं 1000 रुपए और इसे हल करने पर हमें कितना मिलेगा 2 के पहाड़े से दिया हम काटे तो ये मिलेगा हमें 1 बटे 50 एक धन एक बटे 50 पूरे की घात 3 आगे हल करने तो 1000 रुपए और एक धन एक बटे 50 को हम लिखेंगे 59 बटे 50 पूरे की घात तीन पुना आगे हल करें एक हजार गुनेत इंकावन बटे पचास गुनेत इंकावन बटे पचास गुनेत इंकावन बटे पचास इसे आगे हल करें तो हमें मिलेगा पचास से यदि हम पचास के पाड़े से इसे हल करें तो 50 से कम 50, 50 दुनी 100 और ये 0 इसके बाद हम हल करें इसे तो हमें मिलेगा 10 के पहाड़े से हल कर ले 10, 50, 10 दुनी 20 और इसके पश्चाद 2 गुनित 51 गुनित 51 गुनित 51 चलिए आगे हल कर लेते हैं और 2 के पहाड़े से यदि हम इसे हल करें तो 2 एकम 2 और यहां पर ये हल हो ज अब हम इसे सरलतम रूप में लिखेंगे 59,59,59 बटे हर में हमें प्राप्त होगा 5,25 इस पूरे को हल करके हमें मिलेगा 1,32,659 बटे 125 इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा 1,061.2 रुपए आगे हल करते हैं हमें मिश्रधन बडाबर प्राप्त हुआ है मिश्रधन ए बराबर 1,061.2 रुपए इसलिए अब हम चक्रवृद्धी ब्याज ग्याद कर सकते हैं तो इसलिए चक्रवृद्धी ब्याज बराबर होगा मिश्रधन रिणमोल्दन मिश्रधन का मान 1,061.2 रिण मूल्दन है हमारे पास 1,000 रुपए तो हमें प्राप्त होगा 61.2 रुपए चक्रवृद्धी ब्याज के रूप में इस प्रकार प्रश्ण हल हुआ कम दो हमें दाँ प्राप्त हुआ ज Till दो हमें प्रूद्धी बश्र встрет when